सोडा मशीन के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है सलमान और आज हम आपके लिए क्या एक और नया वीडियो दोस्तों यह जो आप मशीन अब देख रहो है हमारा सोडा फांटर मशीन मारूती ओम्नी मोडल जो एट प्लस टू यह जो आठ देख रहे हैं यहां पर इस ओडा के नोजल दिये हुए हमने और यह दो साइड में आप देख रहे हो मैंगो पाइनेपल प्लेन जूस वाले फ्लेवर से और प्लेन सोडा के लिए अगर आपको फुल्जर सोडा या आज माज़र में कुछ और बनाने हो तो प्लेन सोडा से दोस्तों देख सकते हो मशीन का कितना बैतरीन फिनिसिंग यहां पर दो डोर देज़ों में रख सकते हो फिस्तेल में बनावा है दोस्तों और यह इसकी टैंक है फ्लेवर इसमें आपका स्टोरेज होगा पानी हम आप अंतर से बता रहे हैं दोस्तों देखिए 200 लिटर का य अब इसमें आपका पानी स्टोर होगा ठंडा होगा और यह कंदर पुरा दाइडा इंच का पुरा पफ इंस्वेशन किया हुआ है आप जो एक बार पानी ठंडा करोगे तो 24 गंटे तक यह पानी जो आपका ठंडा रहेगा सुबा से सामता सोडा आपके एकडम स्टॉंग नि सकते हो फ्लेवर की तो भी आप उसमें आसानी से रख सकते हो और यहां पर इसका टेंप्रेशर कंट्रोलर इसका वाइरिंग बॉक्स दिया हुआ है ताकि फ्यूचर में अगर आपको कुछ परेशानी आती है तो आप यहीं से इसको खोल के वारिंग जो पुरा-पुरा पर्चेस करके दिया है यह 3 साल की वरंटी वाली इसकी 200 एंपेर की बैटरी है ठीक है जैसा के आप देख रहो अच्छी कंपनी की है और यह आप देख रहें इन्वर्टर है 1750 वी एका इन्वर्टर है माइक अटेड कंपनी का जो काफी ब्रांड़िट कंपनी है यह भी ठी काफी अच्छा बिजनेस है इस तरीके का मशीन आप मारूत योमनी में इको गारी में टाटा एस है की रिक्षा में लोडिंग रिक्षा में कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हो और गारी वाले मशीन में फाइदा यह होता है कि आपका मेले वगरा कुछ लग रहा है आपका कुछ कॉस्टिंग नहीं आता है और दस रुपे मिनिमुम आप जो है कर सकते हो दोस्तों अगर आप हमारी में से मेशीन लेते हो तो आपको मशीन जो है आपका जो भी लोकेशन होगा वहां पर मशीन आपको पहुचा देंगे और मशीन के साथ साथ आपको पुरा-पुरा सेटब जिस तरीके आप देख रहे हो यह सब्सक्राइब कर दोस्तों तो यह तामरा आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए कीजिए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू थैंक यू फर वचिंग इस वीडियो